तो चलो आ जाइए इलस्ट्रेशन नंबर सात में। तो अभी तक मैंने जो बताया आपको एक बार मैं वापस से बोलता हूँ, एक बार आप लोग मुझे बताओगे। तो सिमरन जी जल्दी से बताइए, जो हम लोग हर साल पे करते हैं उसको क्या बोलते हैं बेटा?
Sir, premium value.
Premium. Premium मतलब अमाउंट जो हम लोग हर साल पे करते हैं। और रिटायरमेंट, अ, मर, कोई मर जाता है तो कौन सी अमाउंट मिलेगी बेटा, जल्दी से बताइए कौन सी अमाउंट मिलेगी कोई मरता है तो?
Sir policy amount.
Policy amount.
Policy amount. और कोई अदर देन डेथ होता है और आपकी पार्टनरशिप ब्रेक होती है तो कौन सी वैल्यू मिलती है?
Surrender value.
Surrender value.
Surrender value. चलो वेरी गुड। सो सभी वैल्यूज आपको ध्यान में आ गए हैं। They took out a joint life policy in 2016, 50,000 का जो है वो पॉलिसी अमाउंट है, मतलब ये मरने के बाद मिलेगा। प्रीमियम 3,000 हर साल पे होता है। एंड, uh, जो सरेंडर वैल्यू है, सरेंडर वैल्यू ये आपकी दी है नील 900, 2000 एंड 3600, black retires. No joint life policy account is maintain. No joint life policy मतलब जेएलपी ट्रीटेड एज एक्सपेंसेस। इसको हम लोग क्या बोलेंगे? जेएलपी ट्रीटेड एज एक्सपेंसेस। तो कितना पे कर रहे हो आप लोग हर साल बोलिए? हर साल 3000 पे कर रहे हो ना?
Yes sir.
Thousand per year.
हाँ, तो JLP account debit to bank 3000, और कहाँ पे ट्रांसफर करेंगे हर साल?
Yes sir.
P and L.
P and L में। सो जो भी है वो पी एंड एल में हर साल ट्रांसफर होगा, 3000, 3000, 3000, 3000। इसको बोलते हैं JLP treated as expenses. And फिर जेएलपी ये 2020 में, 2020 में ये रिटायर हुआ। रिटायर हुआ तो कौन सी अमाउंट आपको मिलने वाली है?
Surrender value.
surrender Value.
Surrender value.
और सरेंडर वैल्यू कितनी है हमारी लास्ट ईयर में? 3600 ये हमें मिलेगी। और ये कौन सा किसको मिल जाएगा बेटा? पार्टनर्स को in their profit sharing ratio. आया समझ में?
Yes sir.
Yes, sir.
Yes sir.
Yes sir.
तो जो भी बाय बैंक होगा और बाय बैंक होके ये जो भी होगा वो पूरा पा-, अमाउंट पार्टनर में शेयर हो जाएगा। तो जो भी अमाउंट रिसीव्ड होगा यहाँ पे लिख के रखो, अमाउंट रिसीव्ड, अमाउंट जो भी रिसीव्ड होगा ट्रांसफर टू किसमें होगा बे-, बेटा? पूरा का पूरा capital amount Partners capital account में लिख दो ये।
Sir partners capital. In yes sir.
yes, चलो एक बार मैं रिवीजन लेता हूँ। यस ध्रुव, जेएलपी अकाउंट बता बेटा, क्या लिखेगा जेएलपी के डेबिट में?
सर मुझे कंफ्यूजन था, वो मुझे पूछना था। मैं ये पूछ रहा था कि जब एंट्री बनाएंगे तो जेएलपी प्रीमियम डेबिट करेंगे या जेएलपी डेबिट करेंगे?
जेएलपी, जेएलपी, जेएलपी प्रीमियम इंस्टीट्यूट ने दिया हुआ है शायद से, पर आप लोग जेएलपी अकाउंट ही ओपन करो, ठीक है बेटा?
इंस्टीट्यूट ने दो अकाउंट बनाए हैं, जेएलपी प्रीमियम अलग बनाया, जेएलपी अकाउंट अलग बनाया।
हाँ, पर प्रीमियम मत बनाओ अभी, नेक्स्ट टाइम उन्होंने वो अकाउंट बनाया नहीं रहेगा, वो सिर्फ जेएलपी बनाया होगा। देख अभी तो अलग रखने की जरूरत नहीं है, जेएलपी बनाया तो भी चलेगा। ओके बेटा, नाम से कुछ फर्क नहीं पड़ता, जेएलपी अकाउंट बनाना है ultimately. Okay,
Okay sir.
To bank
By P and L.
By P and L. Every year यही एंट्री होगा। कुछ बैलेंस बचेगा क्या?
Yes sir. नहीं sir.
No sir.
No balance. और जब आपको लास्ट में सरेंडर वैल्यू मिलेगी तो तू एंट्री क्या करेगा? कैश और bank account debit to
JLP.
partners capital और जेएलपी कर, अदरवाइज कैश और bank account debit to JLP और जेएलपी टू पार्टनर्स कैपिटल। समझा?
Yes sir.
Yes sir.
तो जेएलपी में कुछ बैलेंस बचने वाला है क्या?
No sir.
No. JLP में बैलेंस कब बचेगा?
No sir.
If JLP treated as asset. इसको क्या बोलते हैं? If JLP treated as, 10 नंबर के क्वेश्चन में जेएलपी ट्रीटेड एज एसेट, ठीक है। जेएलपी ट्रीटेड एज एसेट होगा तो जेएलपी कितना पे कर रहे हो बेटा आप लोग? JLP to bank
तो थ्री थाउजेंड।
3000, 3000, पर बाय बैलेंस कैरिड डाउन पहले साल में जीरो, तो पूरा का पूरा किधर जाएगा?
Three thousand. और पी एंड एल में।
P and L.
P and L में, 3000। देखो JLP to bank by P and L. दूसरे साल में टू बैंक 3000 अगेन, और बाय बैलेंस कैरिड डाउन कितना? 900,
नौ सौ रुपये sir.
हाँ sir.
Nine hundred.
And balancing figure by profit and loss account. समझा?
Yes sir. Yes sir.
Sir.
अब ये टू बैलेंस ब्रॉट डाउन आ जाएगा नेक्स्ट ईयर में,
Yes sir.
वापस टू बैंक, फिर by balance carried down and balancing figure by P and L, by balance carried down 2000।
Yes sir.
से यस और नो?
Yes sir.
Yes sir.
चौथे साल में टू बैलेंस ब्रॉट डाउन 2000, टू जेएलपी 3000, बाय बैलेंस कैरिड डाउन 3600 and by P and L balancing figure. आया समझ में?
Yes sir.
Yes sir.
स्टार मार्क लगाए क्या बाय पी एंड एल को? एंड लास्ट ईयर में to balance brought down and by bank 3600, खत्म, ओवर।
Yes sir. Sir इसमें क्वेश्चन पूछना था।
हाँ जी बेटा बोलिए।
सर इसमें मेनली अकाउंट ही बनाना होगा ना ऐसे, मतलब जनरल एंट्री पास नहीं करना?
नहीं, ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत रेयर आएगा, ये क्वेश्चन बहुत रेयर आएगा एग्जाम में। ये क्वेश्चन अभी नीचे जो 10 नंबर का कोई 11 नंबर का क्वेश्चन है उस तरीके के आएँगे, 10 और 11 नंबर के,
Okay sir.
ऐसे क्वेश्चन नहीं आएँगे। ये सिर्फ कॉन्सेप्ट क्लैरिटी के लिए है। और पूरा का पूरा 3000 पी एंड एल में गया या, अ, सरेंडर वैल्यू छोड़ के पी एंड एल में गया?
Sir सरेंडर वैल्यू लेस करके ना।
सरेंडर वैल्यू छोड़ के।
सरेंडर वैल्यू लेस करके जो अमाउंट है वो पी एंड एल में गया। यस, वेरी गुड। और लास्ट में एंट्री जो होगा वो बैंक टू कैपिटल नहीं होगा, बैंक टू जेएलपी होगा, बैंक टू जेएलपी होगा, not partners capital.
पार्टनर्स कैपिटल।
JLP ऐसे ट्रीट किया तो बैंक टू पार्टनर्स कैपिटल नहीं होता है।
Okay sir.
बैंक टू क्या होता है? जेएलपी होता है, समझा? इसलिए एसेट बेचने के जैसी एंट्री होती है। इसकी एंट्री क्या होती है? एसेट के बेचने के जैसी।
तो फिर जेएलपी टू पार्टनर्स कैपिटल नहीं होता है?
नहीं, जेएलपी का बैलेंस जीरो हो जाएगा ना फिर, ये देखना जेएलपी में बैलेंस बचेगा क्या? जैसे एसेट की एंट्री होती है, देखो एक ध्यान दीजिए, इधर क्या होता है, इधर पूरा का पूरा अमाउंट पी एंड एल में जाता है, तो पहले, पहले वाले क्वेश्चन में, तो इसीलिए जो भी जेएलपी से पैसा आता है वो प्रॉफिट ट्रीट होगा और पूरा का पूरा पार्टनर को मिलेगा, समझा?
No.
जब जेब से जाएगा तो खर्चा ट्रीट होगा, और जब इनकम, जब मिलेगा तब इनकम ट्रीट होगा और पूरा फिर पार्टनर को डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे।
Yes sir.
जेएलपी ट्रीटेड एज एसेट हुआ तो पूरा एक्सपेंडिचर ट्रीट ही नहीं होता है, तो बचा हुआ एसेट ट्रीट होगा, तो एसेट बेचने की एंट्री होगी। और जो, हाँ फॉर एग्जांपल अभी मुझे छत्तीस सौ रुपया मेरा एसेट दिख रहा था, अभी पार्टनर कैपिटल में कितना जाएगा, सपोज मुझे उनचालीस सौ रुपया मिला, कितना मिला? थ्री थाउजेंड नाइन हंड्रेड, तो बैंक अकाउंट डेबिट थ्री थाउजेंड नाइन हंड्रेड to JLP three thousand six hundred to partners capital तीन सौ, ये एंट्री होगा। अभी समझा क्या?
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
हाँ
Sir death के केस में भी तो सेम एंट्री होगा।
क्या क्या
जब डेथ होगा तब भी तो वही सेम एंट्री आएगी।
डेथ होगा तो पॉलिसी अमाउंट एंट्री होगी, बैंक अकाउंट डेबिट, अ, जो भी policy amount to JLP three thousand six hundred to partners capital बचा हुआ।
Okay sir.
Yes sir.
मतलब जेएलपी का बैलेंस ओपन है जब एसेट ट्रीट हुआ तो, और जब पी एंड एल ट्रीट हुआ तो जेएलपी का बैलेंस जीरो है। समझ में आ रहा है?
Yes sir.
यदि बैलेंस ही बुक में नहीं है तो पूरा का पूरा कैपिटल को घुमाओ, यदि बैलेंस बुक में है तो जितना बैलेंस है उसको जीरो करो और बचा हुआ जो है वो पार्टनर कैपिटल को घुमाओ। आया समझ में?
Yes sir.
सो मेरा जेएलपी में बैलेंस पांच हजार दिख रहा है, जेएलपी में बैलेंस पांच हजार दिख रहा है और सरेंडर वैल्यू मेरी सपोज सरेंडर वैल्यू मुझे छह हजार मिला, तो सिमरन एंट्री क्या करेगी तू?
Yes sir.
सिमरन एंट्री क्या करेगी?
सर बैंक डेबिट छः हज़ार टू जेएलपी पाँच हज़ार टू पार्टनर्स कैपिटल एक हज़ार।
Very good. Bank account debit six thousand to JLP five thousand to partners capital one thousand. Simran कहाँ पे हो यार? बीच में लेक्चर के बीच में कहाँ जाती है सिमरन?
सर जेएलपी का बैलेंस और सरेंडर वैल्यू अगर सेम रहेगा तो पार्टनर्स कैपिटल को कुछ नहीं मिलेगा।
नहीं आएगा, फिर पार्टनर्स कैपिटल में कुछ भी नहीं आएगा। जेएलपी का बैलेंस और बैंक अकाउंट में जो सेम अमाउंट मिला तो पार्टनर्स कैपिटल को जीरो ठेंगा।
Okay sir.
तो वो अमाउंट फर्म के बैंक अकाउंट में बढ़ जाएगा जो मिला।
यस, बैंक अकाउंट में बैलेंस बढ़ेगा और जेएलपी का बैलेंस जीरो हो जाएगा। एक एसेट बढ़ेगी, एक एसेट कम होएगी, टैली।
समझा? और यदि जेएलपी एक्सपेंस होगा तो बैंक अकाउंट में बढ़ेगा और इधर कैपिटल अकाउंट में बढ़ेगा, समझा? एक क्रेडिट बढ़ेगा, एक डेबिट बढ़ेगा। कैपिटल मतलब क्रेडिट बढ़ेगा, बैंक मतलब डेबिट बढ़ेगा, समझा?
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
हाँ, एकदम सिंपल है, बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए, बहुत बढ़िया। अभी आपकी कॉन्सेप्ट हंड्रेड परसेंट क्लियर है। सिमरन, आप कहाँ पे हो? अभी भी आपका आवाज नहीं आ रहा है।
Yes sir.
इधर गायब हुई थी।
सर वो म्यूटेड था, हो नहीं रहा था मुझसे।
ठीक है, चलो ये पूरा प्रॉब्लम सिमरन तुझे बताना है।
Yes sir.
ABC are sharing profit and losses in the ratio of five to three to two. The balance sheet of the firm on thirty first December is given below. JLP यहाँ पे दिख रहा है, इसका मतलब क्या हुआ? ये क्या है? JLP is treated as
Treated as asset.
Set.
treated as asset, लिख दो वहां पे। Sorry, A wants to retire and B wants to continue at two is to one ratio. Two is to one ratio मतलब इसका मीनिंग क्या हुआ बेटा सिमरन?
So old is not equal to gaining losing.
Very good, old is not equal to gaining losing ratio, very good. आगे बोल, तो पहला स्टेप क्या होगा मेरा?
Calculation of gaining losing ratio.
Gaining losing ratio. चल फटाफट बोल, एबीसी। तेरे बोलने के स्पीड से मेरा लिखने का स्पीड ज्यादा है।
Sir, A five by ten.
Five by three, five by ten, three by ten, two by ten. चलो फटाफट फटाफट। Who retires?
Sir, A retire.
A retires. चलो फटाफट। Two by three,
B का sir two by three and C का one by three.
one by three. चलो कंटिन्यू करो। Thirty, fifteen, nine thirty, six thirty. अरे फास्ट बोल बेटा, इतना टाइम नहीं है। Twenty thirty and ten thirty. हाँ या ना?
Yes.
चलो गिवर रिसीवर पंद्रह by thirty, giver eleven by thirty, four by thirty. So ratio क्या हुआ?
Four by eleven ratio four.
Eleven is to four. चलो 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 आगे। JLP taken है फॉर वन लाख एंड सरेंडर वैल्यू पच्चीस हजार। रिटायर हुआ तो कौन सी वैल्यू मिलेगी? वन लाख है क्या कुछ यूज का? Simran one Lakh use का है क्या?
No sir.
नहीं। तो कौन सी वैल्यू यूज की है? टू कंफ्यूज है।
Yes sir.
पच्चीस हजार है
Yes sir, twenty five thousand.
तो बैंक में कितना बढ़ा दूं? पच्चीस हजार,
Twenty five thousand.
ट्वेंटी थाउजेंड इधर से मिटा दूं और एबीसी में कितना बढ़ा दूं?
फाइव थाउजेंड ना,
Yes sir.
Five two three two two मतलब दो हजार पांच सौ,
Five hundred, fifteen hundred, one thousand.
Fifteen hundred and one thousand. बेटा पच्चीस हजार बैंक में बढ़ाया, बीस हजार जेएलपी में से कम किया, पांच हजार कैपिटल में बढ़ाया, हाँ या ना?
Yes sir.
Sir ये प्रॉफिट हुआ ना पार्टनर्स को?
चल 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 चल, हाँ जी,
सर ये इनकम ट्रीट हुआ ना पाँच हजार पार्टनर्स के लिए?
हाँ, पांच हजार बैलेंस इनकम ट्रीट होगा। यस यू आर करेक्ट। चल बेटा आगे चल, बढ़ती रहे। अभी बता, सरेंडर वैल्यू हो गया। Goodwill was to be raise one lakh, one lakh लू या उसका शेयर लू?
Goodwill sir इसका शेयर
कितना है उसका शेयर?
Three by ten.
फिफ्टीन बाई थर्टी है ना, फाइव बाई टेन मतलब वन बाई टू, मतलब पचास हजार,
Yes sir. Five by ten. Yes sir.
पचास हजार सॉरी, ए में से बढ़ेगा, ए में बढ़ेगा और किसमें कम होएगा?
Sir B and C.
कितना हुआ? थर्टी सिक्स,
Six sixty seven.
मेरा क्यों गलत आया? बराबर है ना, thirty six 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 seven.
Yes sir.
इनका, इनका गलत हुआ है क्या कुछ?
Yes sir.
अच्छा, इन्होंने इंक्लूडिंग गुडविल ही डाल दिया उधर। Thirty six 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 seven,
One thirteen thousand three hundred thirty three.
thirteen thousand three hundred and thirty three, and fix asset revalued at one lakh ten thousand, but they don't want to open this account in the balance sheet, not prefer to show such increase in assets. तो बैलेंस शीट में बताना नहीं है, मतलब मेमोरेंडम रिवैल्यूएशन अकाउंट हुआ बेटा ये।
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
मेमोरेंडम रिवैल्यूएशन कितना हुआ? एक लाख दस हजार, बोले तो अस्सी हजार का तीस हजार बढ़ा देना है, तीस हजार बढ़ाना है ना। अभी पूरा तीस हजार बढ़ेगा या उसका शेयर?
Yes sir.
Sir इसका शेयर।
उसका शेयर मतलब पंद्रह हजार इधर बढ़ा, माइनस कर दे ग्यारह हजार और चार हजार, बराबर है क्या?
Yes sir.
उन्होंने डायरेक्ट एंट्री पास किए लगता है। क्या किया इंस्टीट्यूट ने? ये नहीं, कुछ तो गड़बड़ किया रे।
No sir, वो शायद जेएलपी वाला भी एक साथ डाल दिया।
नहीं नहीं, जेएलपी गलत है, गलत है, गलत है, जेएलपी नहीं दिखाना है।
जेएलपी दिखाना नहीं है। सो पास नेसेसरी जनरल एंट्रीज में जेएलपी गलत हो चुका है। सो जॉइंट लाइफ पॉलिसी आगे सपोज वो आगे कंटिन्यू नहीं करने वाले तो जॉइंट लाइफ पॉलिसी क्यों बचेगा, बराबर है कि नहीं? लॉजिकली नॉट करेक्ट। सो हमने जो किया है वही बराबर है। एक बार मैं बात कर लेता हूँ, एक बार रुकिए। चलो बेटा आगे घूमते हैं यहाँ से क्या है, तो मेमोरेंडम रिवैल्यूएशन अकाउंट है, जो एडजस्टमेंट मैंने बताई वही सही है। आप जेएलपी को जीरो कर दो, क्या कर दोगे बेटा?
Zero.
हाँ, जेएलपी को जीरो कर दो, मतलब जो मैंने किया हुआ है, और यही तुम्हारी एंट्रीज होगी। मतलब मैं एंट्रीज आपको बता दूं, B's capital account debit, C's capital account debit to A's capital. तो आपकी ये एंट्री कितने से आने वाली है बेटा, जल्दी बोलो। 36,667 प्लस 11,000, एंड सी का कितने से आएगा? 13,333 प्लस 4,000, एंड इसका आएगा 50,000 प्लस ये 65,000, बराबर है?
Yes sir.
कर दिया चेंजेस। ये मॉडल में गलती है, मैं रेक्टिफाई करवा दूंगा।
तो इन्होंने जेएलपी का ट्रीटमेंट गलत किया है ना इंस्टीट्यूट ने।
हाँ हाँ, जेएलपी का ट्रीटमेंट गलत किया है।
तो उन्होंने ऐसा ट्रीटमेंट किया है जेएलपी बाद में भी रहेगा बैलेंस शीट में, ऐसे कर दिया उन्होंने।
हाँ यस, वेरी गुड। उन्होंने ऐसा ट्रीटमेंट दिया है कि उनके वजह से जेएलपी बैलेंस शीट में दिखने वाला है और हम लोग जेएलपी को मिटा देंगे। सो ये पहली एंट्री लिख लो वहां पे, B's account debit, C's account debit to A's capital, 47,667 से दिखेगा। कितने से दिखेगा? 47,667, B C to A. Easy है? अरे इजी है क्या?
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
और दूसरी एंट्री सरेंडर वैल्यू की, bank account debit to JLP to A B C.
Partner.
हाँ जी, bank account debit 25,000, JLP 20,000 to A B C. क्या रेशियो में डाला था बेटा? 2,500, 1,500 एंड 1,000।
Fifteen hundred one thousand.
से यस और नो?
Yes.
Yes sir.
Yes sir.
Yes, ये भी हो गया। आ, बैंक बैलेंस 25,000 करना है। अभी मैं इधर के इधर ही करके बताता हूँ। बैंक बैलेंस कितना करना है आपको?
25,000.
Twenty five thousand.
25,000।
देखो बैंक में ओपनिंग बैलेंस कितना था?
Ten thousand sir.
दस हजार। फिर कितना हुआ?
Ten thousand.
पच्चीस हजार। एंड क्लोजिंग चाहिए पच्चीस हजार।
Yes sir.
कितना कैश डिस्चार्ज करना है बेटा?
Fifty percent.
हाँ, मतलब अभी ए का क्लेम देखो कितना है। ए का क्लेम है फिफ्टी थाउजेंड प्लस दो हजार पांच सौ प्लस पचास हजार प्लस पंद्रह हजार, तो ए का क्लेम कितना है चलो बताओ। One lakh
So one lakh seventeen thousand five hundred.
One lakh seventeen five hundred into fifty percent, मतलब कितना देना पड़ेगा बेटा? Fifty eight seven fifty.
Fifty seven fifty.
तो ए और बी और सी कितना लेके आएंगे फिर? एज लोन कितना दिख रहा है बेटा? एज लोन fifty eight seven fifty, thirty five thousand. तो बी और सी को कितना लेके आना पड़ेगा? फोर्टी एट सेवन फिफ्टी लेके आना पड़ेगा ना बेटा।
Yes sir.
अभी बी एंड सी का कैपिटल ऑलरेडी कितना है देखो, बी एंड सी का कैपिटल चालीस हजार प्लस पंद्रह सौ Minus thirty six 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 seven minus ग्यारह हजार, मतलब बी का तो minus six one six seven दिख रहा है, यस और नो?
तीस हजार।
ए का तीस हजार प्लस हजार, तीस हजार प्लस हजार, इकतीस हजार है, minus four thousand minus thirteen three three three, इसका thirty three thirteen thousand six six seven है, बराबर है ना आप बी का?
Yes sir. Yes sir.
Plus forty eight Seven fifty, मतलब बी प्लस सी का कितना आएगा, मिला के कितना आया?
Yes sir.
फिफ्टी सिक्स टू फिफ्टी आएगा बेटा? अरे हाँ या ना? फिफ्टी सिक्स टू फिफ्टी, उसमें से ए का कि-, हाँ फिफ्टी सिक्स टू फिफ्टी में से बी का कितना दिखना चाहिए?
Yes sir.
Divide by three into two, thirty seven five hundred B का दिखना चाहिए एंड एटीन सेवन फिफ्टी ए का दिखना चाहिए, सॉरी सी का दिखना चाहिए। समझ में आया क्या मैंने क्या किया?
Yes sir.
अभी का कैपिटल लिया मैंने सिमरन, अभी का capital minus six one six seven B का है
Yes sir.
और सी का कितना है? Positive thirteen thousand six six seven, जो ये प्लस माइनस करके। और कैश कितना लेके आना है?
Yes sir.
फोर्टी एट सेवन फिफ्टी, मतलब टोटल। तो टोटल लेने के बाद मेरा बी और सी का कैपिटल कितना दिखेगा? फिफ्टी सिक्स टू फिफ्टी। से यस और नो?
Yes sir.
मतलब यहाँ पे तुझे टोटल कॉलम बनाना पड़ेगा, यहाँ पे तुझे टोटल कॉलम बनाना पड़ेगा, समझा?
Yes sir.
जो हमने वो प्रॉब्लम किया था ना एफ जी के का,
Yes sir.
Yes, yes sir.
हाँ।
वैसा ही है 56,250, ये शॉर्टकट है उसका। ये शॉर्टकट क्या किया मैंने, जो एग्जिस्टिंग कैपिटल है वो निकाला, सी का कैपिटल निकाला, 48,750 बैंक का ऐड किया तो मेरा 56,250 दिखेगा, वो प्रोपोर्शनेट दिखेगा टू इज टू वन में। अच्छा अभी हाँ, अभी मेरा बी का कितना दिखना चाहिए, बी का दिखना चाहिए 37,500, से यस और नो?
Yes sir.
अभी 37,500 और दिख रहा है माइनस सिक्स वन सिक्स सेवन, मतलब उसको कितना पैसा लेके आना पड़ेगा, 43,667।
Yes sir.
बी कितना पैसा लेके आएगा,
Forty three six.
43,667। एंड सी का कितना दिख रहा है बेटा, 13,667 ना सी का, और दिखना चाहिए 18,750, तो सी कितना लेके आएगा बेटा, 5083। अभी 5083 एंड 43,667 इसकी टोटल ले, ले टोटल टैली हुई क्या 48,750 के साथ?
Yes sir. Yes.
Yes sir.
तो 48,750 का हमारे पास बाइफर्केशन नहीं था, वो प्रॉब्लम याद करो एफजीके का।
Yes sir.
हाँ तो देखो सबसे पहले मैंने क्या किया बेटा, एकदम सिंपल, मैंने पहले एबीसी का पूरा अमाउंट लिख दिया।
Yes sir.
तो इधर, हाँ तो इधर क्या होगा, बैंक अकाउंट डेबिट कितना आना आएगा बेटा, bank account debit, bank account debit
Forty eight seven fifty.
48,750, और बी कितना लेके आएगा,
Four three double six seven.
43,667, 43,667 एंड सी कितना लेके आएगा, 5083।
Five zero eight three.
और, अ, ए को कितना देना है, हाँ ये एंट्री बराबर है, सो ये 3 नंबर की एंट्री होगी, ये 4 नंबर की एंट्री होगी। हाँ ध्रुव एक बार बता दो बेटा, पहले एबीसी का कैपिटल बना लिया, फिर बैंक अकाउंट बना लिया, ए का बी, बी का कैपिटल माइनस सिक्स वन सिक्स सेवन दिख रहा है जो हमारा प्लस माइनस करके।
Sir.
ध्रुव समझ में आ रहा है क्या?
Yes sir. Yes sir.
सी का कैपिटल 13,667 दिख रहा है,
Yes sir.
फिर 48,750 किसका कैपिटल दिख रहा है बेटा, 48,750, वो दोनों साथ में कैश लेके आए बैंक अकाउंट बनाने के बाद।
Yes sir.
48,750 उसमें ऐड किया तो हमारा कैपिटल फिर जो आएगा वो प्रोपोर्शनेट आना चाहिए। उठे रे उठे, 48,750 के बाद 56,250 आया समझ में?
Yes sir.
और वो रेशियो में हमें डिवाइड करना है, और रेशियो में डिवाइड करके उतना कैश कौन लेके आएगा,
सर और income.
B and C. आया समझ में?
B and C.
यस, एकदम इजी।
Yes sir.
ये मुझे करेक्ट आंसर करके भेजो आप लोग।
सर इसमें खाली अ, सर, इसमें पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट भी बनाना होगा?
Yes sir.
कैपिटल अकाउंट बनाया नहीं तो अमाउंट कहाँ से समझेगा बेटा?
Okay sir.
कैपिटल टोटल कॉलम बना के नहीं कि हमने जैसे किया वैसा करो।
हाँ सर, सेकंड वाला रजिस्ट्रेशन।
हाँ जी, सेकंड वाले इलस्ट्रेशन जैसा। यस, चलो अभी सेपरेट लाइफ पॉलिसी के बारे में ध्यान दो। सेपरेट लाइफ पॉलिसी, अभी ये क्या होता है? सपोज जॉइंट लाइफ पॉलिसी में क्या होता है, एक जन मर गया, जो मर गया उसको पॉलिसी अमाउंट मिलेगा, बराबर है? मतलब जो कोई भी मर गया तो पॉलिसी अमाउंट फर्म को मिलेगा। सेपरेट लाइफ पॉलिसी में क्या होता है, फॉर एग्जांपल जब हमें सभी पार्टनर इक्वली इंपॉर्टेंट लगते हैं, सभी पार्टनर इक्वली इंपॉर्टेंट लगते हैं, तो हम लोग कौन सी पॉलिसी निकालते हैं?
Separate life policy sir.
Joint life policy. अरे इक्वली इंपॉर्टेंट है, सभी इक्वली इंपॉर्टेंट है, जॉइंट जॉइंट।
Yes sir.
फिर पर जब पार्टनर की बेटा हैसियत हर एक की अलग अलग है, अभी तीन पार्टनर है, Sanket sir, Nikhil sir, Pritesh sir. Suppose Sanket sir मर गए तो फर्म को एक करोड़ का नुकसान है, प्रीतेश सर मर गए तो पचास लाख, एंड निखिल सर मर गए तो बेटा पचास हजार। तो हर एक की ऐसा कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये केस में मुझे एक बात बताइए, ये केस में बेटा सबकी पॉलिसी इक्वल लेनी चाहिए या अलग अलग लेनी चाहिए?
अलग अलग लेनी।
अलग अलग लेनी चाहिए sir.
अभी संकेत सर का ये ज्यादा नुकसान है तो इनका प्रीमियम हाई रहेगा, इसका सबसे लो प्रीमियम होगा और इसका एवरेज प्रीमियम होगा, समझा गया?
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
और फिर जो मरेगा तो आगे के दो पार्टनर को सरेंडर वैल्यू मिलेगी। आगे के दो पार्टनर को क्या मिलेगी? सपोज संकेत सर मर गए तो आगे के दो पार्टनर को सरेंडर वैल्यू मिलेगी और संकेत सर के बदले में फर्म को पॉलिसी अमाउंट मिलेगी।
Surrender.
आया समझ में?
Yes sir.
Yes.
Yes sir.
Hello,
Sir.
हाँ
Sir remaining partners को जो
मैं आपको आंसर, आंसर टाइप करके भेजता हूं, मैं आपको उसका प्रॉपर उसका आंसर टाइप करके भेजता हूं आपको आज। उसमें मैंने जो देखा है उसमें प्रॉब्लम यह है कि सरेंडर वैल्यू जो है ना वो जाने के बाद पूरी की पूरी जॉइंट लाइफ पॉलिसी का अमाउंट खत्म होना चाहिए था। अभी दिख रहा है कि जॉइंट लाइफ पॉलिसी कंटिन्यू हो रहा है, कोई भी पार्टनर मर गया तो जॉइंट लाइफ पॉलिसी खत्म हो जाना चाहिए। तो करना क्या है, आप लोगों को एक तो यहाँ पे जो बचे हुए पार्टनर है, जो मरा उसकी कौन सी अमाउंट मिलेगी बेटा? जो मरा उसकी
Policy amount.
Policy
पॉलिसी अमाउंट, जो नहीं मरे उनका
पॉलिसी है
surrender.
सरेंडर वैल्यू।
Sir,
सरेंडर वैल्यू।
और यहाँ पे ऑल पार्टनर्स आर इंपॉर्टेंट और not important?
sir not important.
Not important.
Not equally important लिखो, नॉट इक्वली इंपॉर्टेंट।
Sir, sir जो पार्टनर्स रिमेनिंग है उनको उन्हीं की सेपरेट लाइफ पॉलिसी का मिलेगा ना सरेंडर वैल्यू?
हाँ जी बेटा, सरेंडर नहीं, फर्म को मिलता है बेटा, ये खुद का नहीं मिलता, फर्म को मिलता है ये
सेपरेट लाइफ पॉलिसी में भी।
सेपरेट लाइफ पॉलिसी। जो भी पैसा है ज्वाइंट लाइफ पॉलिसी में भी फर्म में मिलता है, सेपरेट लाइफ पॉलिसी में भी फर्म में मिलता है। उनको इंडिविजुअल पॉलिसी लेनी है तो वो तो उनके ड्रॉइंग्स हो गए ना।
Yes sir.
हाँ, ये तो फर्म ही पे करती है, ये प्रीमियम कौन पे करती है? प्रीमियम फर्म ही पे करती है, पर किसके अनुसार?
For partners.
पार्टनर्स की इज्जत के हिसाब से। ओके, अभी देखो सोना जो है उसका पॉलिसी अमाउंट एक लाख है और उसकी सरेंडर वैल्यू दस हजार है।
Yes sir. Yes sir.
गब्बू है उसका दो लाख है और सरेंडर वैल्यू बीस हजार है। और, अ, अमित भाई तीन लाख है और तीस हजार है। अभी मरा कौन?
Yes sir.
अ, रिटायर कौन हुआ?
Sir Amit.
अमित रिटायर हुआ। अभी अमित रिटायर हुआ तो फर्म को सरेंडर वैल्यू मिलेगी।
Yes sir.
हाँ, सपोज अमित की डेथ हुई रहती तो तीन लाख अमित का मिला रहता और ये बीस और दस मिला रहता। आया समझ में?
Yes sir. Yes sir.
हाँ, यदि डेथ हुआ रहता तो, पर अमित का डेथ हुआ है क्या, रिटायरमेंट हुआ है,
No sir, retired हुआ है।
तो सरेंडर वैल्यू सबकी, तो साठ हजार का वन फिफ्टी।
Yes sir. Yes sir.
समझा?
Yes sir.
सर साठ हजार कहाँ से आया?
आई थिंक अभी, हाँ जी बेटा, साठ हजार ये देखिए एकदम सिंपल है, दस प्लस बीस प्लस तीस।
और सर अमित को तो थर्टी थाउजेंड मिलना चाहिए ना सरेंडर वैल्यू में।
अमित को तीस हजार नहीं, मैं वापस बोल रहा हूं, अभी इधर रिटायरमेंट है तो सबकी सरेंडर वैल्यू मिलेगी। यदि अमित का डेथ हुआ रहता तो अमित का तीन लाख फर्म को मिला होता और बाकी दोनों के सरेंडर वैल्यूज। नहीं समझा बेटा? <coughs> रिटायर हुआ तो सबका सरेंडर वैल्यू मिलेगा, सबका, क्योंकि फर्म ही नहीं बची तो ना बचा अमित, ना बचा गब्बू, ना बचा बची सोना। आया समझ में बेटा? ध्रुव
Yes sir.
Yes sir.
रिटायर हुआ तो सरेंडर वैल्यू मिलेगा सबका, और रिटायर नहीं डेथ हुआ तो जो मरा उसका पॉलिसी अमाउंट और जो नहीं मरे उनकी सरेंडर वैल्यू।
सर अगर रिटायर हुआ तो सिक्सटी थाउजेंड को three is to one is to one में डिवाइड करेंगे।
हाँ, तो उन्होंने गलत किया है क्या? Three to one is to one में तो अमित का शेयर कितना है उसमें से?
One upon five.
हाँ, तो वही लिया ना फिर।
और थ्री लाख थर्टी थाउजेंड भी वन फिफ्टी लिया रहता।
तो सर उसमें फिर हम
अरे ये फर्म को पैसा मिलता है
ठीक है सर, ठीक है।
तो वन फिफ्टी देगा, समझा क्या?
Yes sir.
ये उनको इंडिविजुअल अकाउंट में नहीं पैसा जा रहा है उनके, ये फर्म को पैसा मिलेगा। इंडिविजुअल पॉलिसी ली तो वो बेटा ड्रॉइंग्स होता है उनका। ये सेवरल मतलब सेपरेट लाइफ पॉलिसी, सेपरेट, ये इंडिविजुअल लाइफ पॉलिसी नहीं है, सेपरेट। सेपरेट मतलब फर्म ही निकालेगी पर हर एक पार्टनर के इंपॉर्टेंस के हिसाब से निकालेगी, समझा क्या? ज्वाइंटली नहीं निकालेगी।
Yes sir. Okay sir.
हाँ, तो ये अमित को पैसा नहीं मिल रहा है, ये पैसा किसको मिल रहा है?
सर फर्म को मिल रहा है ना?
फर्म को मिल रहा है। ये प्रॉब्लम बहुत इजी है, ये कर लो, ये अभी कुछ भी नहीं है। ये ग्यारह नंबर दस नंबर का सम आप खुद से ही कर लो, एकदम फालतू प्रॉब्लम है। एंड, uh, ग्यारह नंबर का भी उसी हिसाब से है। टोटल कैपिटल सिर्फ रेशियो में डिवाइड करना है, न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में। टोटल कॉलम निकालने की जरूरत है क्या?
No sir.
No sir.
तो ये सम्स आप, आप लोगों ने खुद से किए हुए चाहिए मुझे। एंड, uh, टीवाई के वन में जॉइंट लाइफ पॉलिसी का सरेंडर वैल्यू बाकी सब सेम है, सिर्फ जॉइंट लाइफ पॉलिसी सिक्सटी थाउजेंड मिला और जेएलपी आपके एसेट साइड में दिख भी नहीं रहा है, तो ये आप एंट्री क्या करोगे इसकी फिर? Bank account debit to JLP या bank to capital,
Bank account to partners capital.
Bank to partners capital in old ratio, समझा?
Yes sir.
वो भी बना सकते हैं ना, दो एंट्रीज बैंक टू जेएलपी और जेएलपी टू कैपिटल।
हाँ, bank to JLP, JLP to capital करो, नहीं तो बैंक टू कैपिटल डायरेक्टली करो। ओके,
सर इस क्वेश्चन में जेएलपी को एक्सपेंस ट्रीट किया है ना टीवाई
Yes.
एक्सपेंस, Expense,
के वन में? yes. Okay sir.
JLP expense asset side पे दिख ही नहीं रहा है ना किधर भी।
हाँ ठीक है सर।
कर लोगे फिर?
Yes sir.
Yes sir.
Yes, sir.
चार साढ़े चार तक मुझे सभी क्वेश्चंस के आंसर्स चाहिए, टाइम लगा के, सब इजी क्वेश्चंस है।
Yes sir.
और जो नहीं आएँगे बेटा वो आप लोग खुद से एक बार देख लो, क्योंकि सभी डिफिकल्ट क्वेश्चंस मैंने तो सॉल्व करवा दिए। अब ये बहुत ही बेसिक लेवल के क्वेश्चन है। रिवैल्यूएशन अकाउंट ओपन करना, पहला गुडविल का adjustment, that is, uh, gaining losing ratio निकालना, फिर गुडविल का जो अमाउंट रिटायर पार्टनर है उसका ड्यू अमाउंट निकालना, गेनिंग लूजिंग रेशियो में डिवाइड करना, वो एंट्री वो एडलेस भी कर सकते हो। और अभी, अभी डायरेक्टली एडलेस मत करो क्वेश्चन पे, डायरेक्ट सॉल्व करना शुरू कर दो, ओके, एग्जाम के वे से।
Yes sir.
Yes sir.
यस, तो
Yes, sir.
Yes sir.
यहाँ पे हमारा रिटायरमेंट खत्म होता है। I hope you enjoyed retirement के टॉपिक को। कल हम लोग डेथ से शुरुआत कर देंगे, ओके।
Yes sir.
Yes sir.
चलो, Thank you, bye
Yes sir.
Okay sir.
sir ये टीवाई की सेकंड
bye, take care. कर लोगे ना ये सम्स?
Yes.
Yes sir.
Yes sir.
ये बहुत इजी सम्स है, बहुत इजी।
Yes sir.
चलो,
जो सेकंड टीवाई की है उसका क्या करना है?
वो कर लिया आपने ऑलरेडी कल।
ये कल ही बोला था करने को, बच्चों ने भेजा ये सेम क्वेश्चन था ये।
सर हो गया है सर।
Yes sir.
ये इजी था ना ये?
यस Sir, इलू फोर जैसा सेम ही है।
Yes sir.
हाँ ये लूप फोर ही था बेटा ये थ्रू।
Okay sir, okay.